सो, आखिरकार ये सब लोग एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं, इनकी लाइफ में कौन कौन सी प्रॉब्लम आती है, यहाँ पर असली विलन कौन होने वाला है, ये सब मैं आपको बताऊंगी वीडियो में। तो इसलिए चलो without wasting time let's start the video. So कहानी के स्टार्टिंग में एक फाइट दिखाई जाती है जहाँ पर पुलिस ने गैंग के लीडर यानी बिन को घेर लिया था कि तभी हमारे हीरो शान की एंट्री होती है, जो कि आकर सबके साथ में फाइट करता है और गैंग के लीडर को बचाकर वहां से ले जाता है। सीन शिफ्ट होता है, टैंग नाम का एक और गैंग मेंबर हमारे लियो को बहुत ज्यादा परेशान कर रहा होता है, उसे छेड़ रहा होता है। वहाँ पर भी शैन पहुंच जाता है और लियो को उससे बचा लेता है और वो उसे thanks बोलकर वहाँ से चली जाती है, क्योंकि वो दोस्तों उसी बार में जो काम करती थी। वेल तो फिर लियो की बहुत उसे गैंग मेंबर को ड्रिंक सर्व करने के लिए भेजती है। वही मेंबर पार्टी में ताइबिन शैन की तारीफ कर रहा होता है उसके भाई यानी कि गैंग बॉस को बचाने के लिए, जहाँ पर तभी लियो पहुंच जाती है और सबको ड्रिंक कर रही होती है, लेकिन ताई तो उसे भी जबरदस्ती पिला रहा होता है और तो और उसके साथ बदतमीजी होने से बचाने के लिए शान उसे अपने साथ में रूम में ले जाता है, जहाँ पर वो फिर उसके बारे में पूछता है तो लियो वहाँ पर सिर्फ उसका नाम ही जानती थी। शन बोलता है कि तुम्हें नर्वस होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और साथ ही यहाँ पर सरवाइव करने का तरीका तुम्हें सीखना होगा, ये बार कोई आम बार नहीं है। लेकिन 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 टैंग भी उनकी बातों को सुन रहा होता है कि तभी शान भी नाटक करने लग जाता है जैसे कि सब कुछ वहाँ पर असली हो, लेकिन लियो उसे जोरदार थप्पड़ मार देती है और जाने के लिए बोलती है। सैन भी उसे समझा देता है और वहीं बाहर टाई और टैंग भी सब कुछ असली समझकर वहाँ से चले जाते हैं। शान फिर लियो को कुछ पैसे देता है, जिसमें से वो कुछ पैसे ही लेती है और बाकी उसे लौटा देती है। और साथ ही उनकी एक्टिंग को रियल दिखाने के लिए शान उसके बाल बिखेर के उसे बाहर भेजता है। दरवाजे पर एक टैंक खड़ा हुआ होता है, जिसे देखकर वो तो काफी ज्यादा डर जाती है और चुपचाप वहां से चली जाती है। लेकिन इन सब के चक्कर में वो अपना फोन वहीं भूल जाती है, जिस पे कॉल आता है। ऑफिसर वू की कॉल थी, जिसे शान उठाकर बोलता है कि लियो यहाँ पर नहीं है। और वहीं दूसरी तरफ सारे गैंग मेंबर्स जा रहे होते हैं कि तभी लियो वहां से निकलती है और शान उसके पास जाके बोलता है कि तुमने मुझे thanks भी नहीं बोला और चुपचाप जा रही हो। और जैसे ही फिर लियो उसे thanks बोलकर उसकी girlfriend के बारे में पूछती है तो बताता है कि वो अब मर चुकी है और इसलिए लियो सॉरी बोलकर वहां से चली जाती है। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जहाँ पर ऑफिसर वो के साथ में लियो बात कर रही होती है, जॉब पाने के लिए ऑफिसर वो उसकी हेल्प कर रहे होते हैं और उसे एक होटल का कार्ड देते हैं। और वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं थोड़ी ही देर बाद शान भी वहां पर ताई के साथ में पहुंच जाता है और वो को पता चलता है कि लियो उन्हें पहले से ही जानती है और पूछने पर लियो बताती है कि वो कल रात ही उनसे मिली थी। जैसे ही फिर शान उसे वो के बारे में पूछता है तो वो बताती है कि जब वो जेल में थी तब वो वो को मिली थी, जो कि सुन के ताई तो उसे टॉन्ट मारने लग जाता है। बोल रहा होता है वैसे दिखने में तो काफी मासूम लगती हो और मर्डर के लिए जेल भी जा चुकी हो।
काफी हैरानी की बात है। फिर तो वही शान के इस मजाक की वजह से वो गुस्से में लियो को वहाँ से लेकर चला जाता है और इधर टाई भी शान को लियो से सावधान रहने के लिए बोलता है, जिसे कि शान ने तो इग्नोर मार दिया था। फिर नेक्स्ट सीन में हम कुंगविन की वाइफ को देखते हैं जो कि एक एम्प्लॉय को मार रही होती है बड़ी बेरहमी से कि तभी वहाँ पर ताई और शान आ जाते हैं और ताई उसे वहाँ से मारकर भगा देता है और अपनी भाभी का गुस्सा शांत कराता है। वहीं दूसरी तरफ टैंग उसी होटल में जाता है जहाँ पर लियो को जॉब मिल चुकी थी और टैंग उस पर नजर रखने लग जाता है। लियो फिर सर्विस देने के लिए रूम में जाती है जो कि शान का ही रूम होता है और शान की वजह से लियो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करती है क्योंकि उसने पूरे कपड़े पहने ही नहीं थे। नेक्स्ट सीन में कुनबिन अपनी वाइफ को समझा रहा होता है, लेकिन बात बढ़ने पर कुनबिन तो उसका गला ही पकड़ लेता है। साथ ही जब उसकी वाइफ शान की girlfriend के बारे में पूछ रही होती तो वो काफी डरी हुई थी। होटल में लियो भी रूम क्लीन करने जा रही होती कि तभी शान उसे एक ड्रेस देता है और एक लॉकर की चाबी, जिसे लेकर वो जैसे ही लॉकर ओपन करती है ना तो टैंग उसे बेहोश करके चुपचाप किडनैप कर लेता है और उसे कुनबिन के सामने ले जाता है, जहाँ पर उसकी वाइफ वो बॉक्स खोलती है जिसमें से एक प्रैंक टॉय निकलता है और उससे तो उसे काफी गुस्सा आता है। शान भी वहाँ पहुँच चुका था। शान फिर एक्टिंग करके लियो को जैसे तैसे करके बचा लेता है और टैंग को भी अच्छे से मारकर समझा देता है। लियो को वो फिर उसके घर तक छोड़ के आता है और वहाँ उसकी एक फोटो भी क्लिक कर लेता है और चुपचाप चला जाता है। वहीं लियो भी अपने रूम में पाँच साल पहले हुए एक हादसे के बारे में सोच रही होती है, जहाँ पर उसने एक गैंग मेंबर को गलती से मार दिया था। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग लियो को उसकी जॉब पर एक आदमी टच करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वहाँ पर तभी शान पहुँच जाता है, जिससे कि वो डर के मारे अपने सारे पैसे लियो को देकर ही रूम में भाग जाता है। लियो भी वो सारे पैसे शान को देने लग जाती है, लेकिन वो उन सारे पैसों से लियो को ही शॉपिंग करवाने के लिए ले जाता है। और वहीं एक फ्लैशबैक से ये पता चलता है दोस्तों कि शान एक पुलिस ऑफिसर है। साथ ही शान फिर दो टिकट्स बुक करता है लियो के साथ घूमने जाने के लिए और लियो भी हाँ बोल देती है ताकि वो उस ग्रुप के बारे में कुछ तो जान सके। यानी कि दोस्तों अब तो आप समझ ही गए होंगे कि ये दोनों एक अंडर कवर एजेंट है जिनका शायद आगे चलकर एक अंडर कवर अफेयर चलने वाला है। वेल तो वही दूसरी तरफ कुम्बिंग को शान को एक टास्क देना था, लेकिन वो तो वहाँ पर होता ही नहीं है और इसलिए वो टास्क ताई को मिल जाता है। और वहीं दूसरी तरफ शान और लियो जो कि एयरपोर्ट से सीधा होटल पहुंचे हुए होते हैं, जहां रूम में बस एक बेड को देखकर लियो शान से कहती है कि तुम सोफे पर सो जाना और मैं बेड पर सो जाऊंगी। शान भी फिर हाँ बोलकर उसे वहाँ से बाहर लेकर जाता है, जहाँ पर काफी सारी चीजें शान लेकर लियो को देने लगता है, जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा खुश होती है।
लेकिन वही रास्ते में ही उसका एक एक्स बॉयफ्रेंड मिल जाता है कि उसे फिर से रिलेशन में आने के लिए काफी ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहा होता है, लेकिन लियो गुस्से में वहां से चली जाती है और शान भी उसे जान से मार देने की धमकी देकर वहां से चला जाता है। वेल तो फिर उसके बाद लियो उदास होकर पास्ट के बारे में सोच रही होती है कि तभी शान उसके पास एक बच्ची को भेजता है फ्रॉक टॉय लेकर, जिसे देखकर लियो काफी खुश हो जाती है और फिर घर जाकर वो लियो को रेस्ट करने के लिए भेज देता है कि तभी उसके पास गैंग के लीडर यानी कि कुम्बिन की कॉल आती है, जिसे शान को तुरंत वापस जाना पड़ता है। वेल तो नेक्स्ट सीन में वो लोग ड्रग्स स्मगल कर रहे होते हैं कि तभी उनकी बोट के पीछे पुलिस भी लग जाती है, जिसके बाद शान के कहने पर उन्हें सारा ड्रग पानी में फेंकना पड़ता है और वो लोग बच जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ लियो एक बहुत ही बुरा सपना देखकर उठ जाती है, जहां उसे शान का लेटर मिलता है कि वो किसी जरूरी काम से वहां से जा चुका है और उसके लिए खाना भी बना के गया है। How sweet. वहीं दूसरी तरफ हम ताई को गुस्से में कंपनी में हुए नुकसान की वजह से शान को मारते हुए देखते हैं, जहां पर गैंग लीडर उन्हें रोक कर दोनों को शांत करवा रहा होता है, जिसके बाद ऑफिसर वो और शान दोनों ही आपस में बात कर रहे होते हैं, जिससे गाइस ये पता चलता है कि आज की जो पुलिस रेड पड़ी है ना, वो किसी और नहीं बल्कि शान ने ही पड़वाई है, जहां पर ऑफिसर वो शान को काफी ज्यादा अप्रिशिएट कर रहे होते हैं और आगे से उसे अपना ध्यान रखने के लिए भी बोलते हैं, क्योंकि ये गैंग बहुत ही ज्यादा खतरनाक जो थी। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में शान लियो के घर जाता है, जहाँ पर उसकी आंटी की फोटोज देखकर उसे लग रहा होता है जैसे कि उसने उन्हें कहीं पहले भी देखा है कि तभी कि तभी रूम की लाइट ब्लिंक होने लग जाती है और लियो उसे टच करने की कोशिश करती है ताकि वो ठीक हो जाए, बट वो काफी ऊपर था इसलिए लियो पहुंच नहीं पाती है और शान उसे उठा लेता है और इस टाइम इन दोनों के लिए ये काफी ज्यादा स्पेशल मोमेंट बन जाता है दोस्तों। दोनों ही एक दूसरे को देखने लग जाते हैं, लेकिन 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 वहाँ पे कबाब में हड्डी टैंक पहुंच जाता है। डोर पर आके शान से उस गैंग लीडर की बात करवाने लगता है और साथ ही फिर बिन भी लियो को उसकी कंपनी में काम करने का ऑफर देता है और सच जानने के लिए लियो भी हाँ कर देती है। जैसे ही फिर शान उसे लेकर घर पहुंचता है, जहां पर टैंक के सामने वो दोनों साथ होने की एक्टिंग करते हुए रूम में जाने के बाद लियो शान की फोटो को बड़े ही प्यार से देखने लग जाती है, जैसे कि वो भी उसे काफी पसंद करने लग गई हो। फिर तो वही अपने रूम में शान उसकी आंटी के बारे में सोच रहा होता है और उसे नींद नहीं आ रही थी कि आखिरकार उसने उन्हें कहाँ देखा है। जहाँ पर तभी लियो भी पहुंच जाती है और चेहरे पर मास्क लगा होने की वजह से शान थोड़ा डर जाता है, लेकिन बाद में वो साथ में बैठकर अच्छे से ड्रिंक करते हैं और नेक्स्ट डे शान उसे लेकर बॉस के पास जाता है और रास्ते में कुछ फ्लैशबैक से गाइस हमें ये पता चलता है कि लियो की आंटी भी यहीं पर जॉब करती थी और वहीं दूसरी तरफ गैंग के लीडर से ताई कह रहा होता है कि शान लॉयल नहीं है, लेकिन लीडर तो उसकी बातों को साफ-साफ इग्नोर मार देता है और लियो भी वहीं पर खड़ी हुई होती है जहां से उसकी आंटी ने सुसाइड किया था कि तभी शान आकर लियो से बात करता है। ताई भी वहां पर पहुंच जाता है और कहता है कि मेरा भाई तुम्हें ढूंढ रहा है और वहीं वो उसे उनके लॉस के बारे में भी सब बता रहा होता है, साथ ही हेल्प मांगता है, लेकिन लियो वहाँ उसे मजाक करके चली जाती है ताकि उसे शक ना हो। वेल तो फिर थोड़ी देर बाद ही लियो के पास शान की कॉल आती है और वो उसे एक एड्रेस पर जाके पार्सल रिसीव करने को और साथ ही अपना फोन भी ऑफ रखने के लिए बोलता है। लेकिन दोस्तों ये सब कुछ किसी और ने नहीं बल्कि ताई ने किया था। सच जाने के बाद शान तो काफी भड़क जाता है और वो लियो को घर छोड़कर ताई से लड़ने के लिए सीधा चला जाता है। और जैसे ही उनकी लड़ाई हो रही होती है तो लियो वहाँ पर गैंग के लीडर और उसकी वाइफ को लेकर पहुंच जाती हैं, जहाँ पर शान लीडर से बोल रहा होता है कि तुम अगर मुझे मारना चाहते हो तो मार दो, लेकिन ऐसे मेरी बेइज्जती तो मत करो। और काम छोड़कर जाने लग जाता है कि तभी पीछे से ताई उन पर गोली चला देता है, जिससे गुस्से में आकर बिन उसे निकाल देता है और शान से कहता है कि तुम मत जाओ और साथ ही घर जाकर लियो की चोट की ड्रेसिंग करो। लियो भी बहुत ज्यादा टेंस थी शान को लेकर क्योंकि वो इतना ज्यादा भड़क जो गया था, तो शान उसे सॉरी बोलकर फिर घर लेकर जाता है और वहाँ पर जाकर उसकी मरहम पट्टी करने लग जाता है और इसके घाव के बारे में वो पूछती है, लेकिन वो तो बिना कुछ बताए ही अपने रूम में चला जाता है और अपनी girlfriend के बारे में सोच रहा होता है, जिसकी मौत भी गोली लगने की वजह से ही हुई थी और इसी का बदला वो उस गैंग से लेना चाहता है। वेल तो फिर लियो रूम के पास जाती है, लेकिन शान की ये हालत देखकर वो वापस चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग वो फिर अकेले ही लीडर के मेंशन में पहुंच जाती है, जहाँ पर उसे ये पता लगता है कि ताई और उसकी भाभी का तो अफेयर चल रहा है, यानी कि यहाँ तो माजरा ही कुछ और है। तभी वो वहाँ पर किसी चीज से टकरा जाती है और वो आवाज सुनकर वो दोनों ही रूम से बाहर आ जाते हैं। लेकिन भाई जैसे तैसे करके अपना हीरो वहाँ पहुँच जाता है और लियो को वहाँ से ले जाता है। जैसे ही वो लोग छुप रहे होते हैं तो बहुत ज्यादा क्लोज आ जाते हैं, जिससे कि नर्वस होकर लियो वहाँ से चुपचाप निकल जाती हैं और गाड़ी में जाते हुए शान उसे एमी को कॉल करके उसके बारे में आने के लिए बोलता है। वहीं दूसरी तरफ ताई और बाईमू आपस में बात करते हैं, जहाँ से गाइस हमें ये पता चलता है कि उसे तो बस अपने भाई की जगह चाहिए थी और, और वो उसे हटाना चाहती थी और साथ ही ये श्योर होने के लिए कि कहीं शान यहाँ तो नहीं था, वो उसे कॉल करके कंफर्म करती है। जैसे फिर शान और लियो भी आपस में बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पर रेमी पहुँच जाती है और वो ड्रिंक कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर भाई मुँह भी आ जाती है और शान एमी के साथ में लियो को बाहर भेज देता है, जिससे कि भाई मुँह को शक ना हो। लेकिन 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 तभी बाहर अचानक से एक शराबी आकर लियो के साथ में जबरदस्ती करने की कोशिश करता है कि तभी वहाँ पर उसका एक्स बॉयफ्रेंड पहुंच जाता है और उसे बचा लेता है। लेकिन लड़ाई की आवाज़ सुनकर सब बाहर पहुंच जाते हैं और शान लियो को लेकर वहाँ से चला जाता है कि तभी बाहर बाई मु शान से कहती है कि तुम्हारा कोट तो मेरे पास में है जो कि मेरे रूम में है और इसलिए आकर तुम इसे ले जाना। और भाई ये बात तो लियो को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, यानी इसे जेलसी हो रही थी। वेल तो वही जैसे ही दोनों घर पहुंचते हैं और लाइट तो आ ही नहीं रही थी और अंधेरे में लियो शान को हक करके उसे थैंक्स बोलती है और दोनों फिर धीरे धीरे नजदीक आने लगते हैं और यहाँ पर काफी रोमांटिक हो जाते हैं। जैसे ही शान उसे बोलता है मैं हमेशा तुम्हारी हेल्प करूंगा कि तभी लाइट आ जाती है और, और इसे दोनों को थोड़ा ऑकवर्ड फील होने लगता है, जिससे कि शान तो बात को घुमाकर खाना बनाने के लिए चला जाता है और बहुत कुछ बनाने लगता है। जिसके बाद लियो थोड़ा सैड होकर बोलती है कि मेरा तो कोई है ही नहीं, लेकिन शान उसे कहता है कि ऐसा मत बोलो क्योंकि मैं तो तुम्हारा अपना ही हूँ ना। और ये सुनते ही लियो की तो आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो काफी खुश हो जाती है और दोनों फिर साथ में खाना खाते हैं। जैसे ही शान फिर अपने रूम में जाता है कि ऑफिसर वो से वो बात कर रहा होता है, जहाँ पर वो उसे सावधान रहने के लिए बोलते हैं क्योंकि उन्हें मालूम चल गया था कि कोई तो है जो कि शान पर नजर रखे था। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं बाय मू को जो कि शान के घर आती है, लेकिन शान वहाँ पर नहीं था तो इसलिए वो लियो के सामने एक वाश गिराकर वहाँ से चली जाती है और बाहर ही उसे शान मिल जाता है, जहाँ वो उसे पूछता है कि आने का रीजन क्या है। बोलती है कि मैं तो बस तुम्हें देखना चाहती थी। और वहीं अंदर लियो को उस टूटे हुए वाश में से उसकी आंटी की एक चेन और एक पेन ड्राइव मिल जाता है जो कि शायद उन्होंने काफी खुफिया तरीके से छुपाई थी। शान भी फिर वहीं पर अंदर पहुंच जाता है और उसे पूछता है कि ठीक तो हो ना तुम, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? लेकिन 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 लियो यहाँ पर थोड़ी कंफ्यूज हो रही थी कि उसे शान पर भरोसा करके सच बताना चाहिए या फिर नहीं। फिर तो फिर नेक्स्ट सीन में शान लीडर के मेंशन में अपना कोट लेने के लिए पहुंचता है। लियो भी यहाँ पर उस पेन ड्राइव को देखने की कोशिश करने लग जाती है, लेकिन वो पासवर्ड से प्रोटेक्टेड थी जिसके कारण वो नहीं देख पाती। शान के अंदर जाते ही बाय मुंह से सेड्यूस करने की कोशिश करने लग जाती है, उसके ऊपर वाइन भी गिरा देती है और रूम में शान उसे कहता है कि अगर ये सब बॉस को पता चल गया ना मैं तो फंस ही जाऊंगा। साथ ही वहाँ पर फिर बाय मुंह उसे एक डील के बारे में बोलती है। जैसे ही शान उसे पूछता है तो बोलती है कि मैं उसके बारे में तुम्हें टाइम आने पे बताऊंगी और वहाँ से वो चला जाता है। वेल तो वहीं दूसरी तरफ ताई भी बाहर में बैठा हुआ होता है कि तभी उसके पास उसकी खबरी का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि घर पर शान आया हुआ था बाई मुँह से मिलने के लिए और ये सुनते ही ताई तो थोड़ा टेंशन में पहुंच जाता है। शान भी यहाँ पर ड्रिंक करते हुए सोच रहा होता है कि आखिरकार कैसे वो उस लीडर का ट्रस्ट जीतेगा और थोड़ी देर बाद ही वो ड्रंक के घर पहुंचता है जहाँ पर लियो पेन ड्राइव खोलने की कोशिश कर रही थी लेकिन बार बार नाकाम हो रही थी। शान को देखते ही वो उसे छुपा देती है और उसे संभालती है कि तभी शान के फोन में बाईमू की कॉल आती है जिसे शान के सोने की वजह से लियो उठा लेती है।
बाईमू से कहती है कि उस शान के कोट में एक कार्ड है जो कि उसके उठते ही उसे दे देना। लियो को तो यहाँ पे काफी ज्यादा जलन हो रही थी, जिसके बाद वो शान के सारे कपड़े धो के पूरी रात उसके साथ में रहती है। साथ ही वो सोच रही होती है कि आखिरकार इन सब में क्या सही है और क्या गलत है, उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। कि देखते देखते सुबह हो जाती है। शान फिर लियो को नीचे सोता हुआ देखकर उसे उठाकर बेड पे सुला के वहां से चला जाता है। जाके फिर भाई मुझसे बात करने लग जाता है ताकि उसे कोई जानकारी निकाल सके। और उतने में ही बात हो ही रही होती है कि तभी लीडर का कॉल आ जाता है और वो शान को तुरंत ही हेल्प करने के लिए बुलाता है। वहीं दूसरी तरफ लियो घर पर अकेली थी कि तभी वहां पर ताई पहुंच जाता है, जिसके बाद वो उसे पकड़कर जबरदस्ती करने की कोशिश करता है। लियो फिर उसे एक डील करने के लिए कहती है, बोलती है कि मैं तुम्हें शान की हर एक हरकत के बारे में बता दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझ पर ट्रस्ट करना होगा और फिलहाल के लिए मुझसे दूर रहो। ताई को भी उसकी डील सही लगती है और ये सुनकर वो भी वहां से चला जाता है। लेकिन भाई लियो तो बहुत ज़्यादा डर चुकी थी और दूसरे ही सीन में शान को हम देखते हैं जो कि ऑफिसर वू से बात करके उसे आज की सारी डील के बारे में बता देता है और उसके बाद घर जाता है, जहाँ पर उसे पता लगता है कि ताई घर पर आया था, जिससे कि वो डर जाता है और लियो से सब कुछ पूछता है, जहाँ पर वो उसे कहती है कि ताई को तुम्हारे और भाई के अफेयर के बारे में पता है और वो उसी के बारे में बात कर रहा था, जिसे सुनते ही शान भी समझ आता है कि आखिर क्यों लियो इतना ज़्यादा परेशान थी। शान फिर उसे भरोसा दिलाते हुए बोलता है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझ पर थोड़ा ट्रस्ट करना होगा। और इतना बोलकर वो उसे हग कर लेता है, जिसे लियो को तो बहुत ही अच्छा लगता है और वो उसे थोड़ी और देर हग करने के लिए बोलती है, जिसका साफ मतलब तो ये था दोस्तों कि वो दोनों ही एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो रहे थे। और उसके बाद शान उसे अपना कार्ड देता है और कहता है कि मैं बिजनेस के काम से जा रहा हूँ और आने में थोड़ा टाइम लगेगा और इसलिए अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो इसका इस्तेमाल करना। गाड़ी में जाते टाइम लियो सामने आ जाती है और साथ जाने की जिद करने लग जाती है, जिसे कि वही शान को भी मानना पड़ता है। और वही रास्ते में ही इनकी गाड़ी फंस जाती है एक रेगिस्तान में और वहीं दूसरी तरफ गैंग का लीडर ऑपोजिट गैंग के साथ में डील कर रहा होता है, जहां उन्हें पैसा देना और ड्रग लेना था। शान की गाड़ी भी इधर ठीक हो गई थी और वो निकल जाते हैं कि तभी लीडर के वहां से बैग उठा के निकलते ही गोलियां चलना स्टार्ट हो जाती हैं, जिससे कि वो भी फटाक से बैग लेकर वहां से भाग रहा होता है। और इसी के बीच में शान भी पहुंच जाता है और लियो को गाड़ी में छोड़कर सीधा अंदर आता है, जहाँ पर वो देखता है टैंक तो मर चुका है और लीडर भी फंसा हुआ था, लेकिन शान के ऊपर भी एक गोली चलने वाली होती है। लियो फटाक से वहां पर पहुंचकर उस आदमी को मार देती है, जिसके बाद शान को लेकर वहां से निकल जाती है और वो तो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा होता है।
डील टूटने की वजह से, जो कि लियो को तो बहुत अजीब लगता है, लेकिन शान उसे कुछ भी नहीं बोलता। और वहीं दूसरी तरफ ताई और मू की बात हो रही होती है, जहाँ पर ये खबर सुनते ही कि लीडर की जान खतरे में है, वो तो और भी ज्यादा खुश हो जाते हैं। साथ ही ताई बाय मुँह से बोल रहा होता है कि मैं जानता हूँ कि तुम आजकल शान से मिल रही हो, जिसमें वो उसे जोरदार थप्पड़ मारकर चली जाती है, क्योंकि वो उसके बारे में काफी उल्टा सीधा जो बोल रहा था। और वहीं दूसरी तरफ लियो और शान अभी तक भाग रहे होते हैं कि तभी बाई मो का कॉल आता है और वो शान के बारे में लियो से पूछती है, लेकिन तब तक शान भी कॉल को कट करके बोलता है कि ये सिर्फ हमारी इन्फॉर्मेशन लेना चाहती है और उसे हमारी कोई भी परवाह नहीं है, और इसलिए अगर उसका कॉल भी आए तो उठाना मत। बल तो फिर थोड़ी देर बाद वो बोट से होते हुए वहाँ से जैसे तैसे करके निकल जाते हैं और घर पहुँच जाते हैं। लियो फिर एक डॉक्टर को बुलाकर उसकी गोली निकलवाती है, जिसमें उसे काफी दर्द होता है, लेकिन लियो शान के साथ में चिपक कर उसके साथ ही रहती है। जैसे ही फिर गोली निकलती है दोनों रेस्ट करती हैं और शान के उठते ही लियो से कहती है कि तुम खुद को संभाल नहीं पा रहे हो और, और साथ ही मेरा दिल भी तुमने बहुत दुखाया है, तुम्हें वहाँ पर अकेले नहीं जाना चाहिए था। शान फिर उसे परेशान ना होने के लिए बोलता है, कहता है फिक्र मत करो, मैं तो अभी भी जिंदा हूँ। तभी वहाँ पर ऑफिसर वो भी पहुँच जाता है, जिसे देखकर लियो तो काफी डर जाती है, क्योंकि उससे तो यही लग रहा था कि शायद ये शान को अरेस्ट करने के लिए आए हैं। लेकिन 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 जैसे ही उसे ये पता चलता है कि ये दोनों तो साथ में काम कर रहे हैं और एक सीक्रेट मिशन पे हैं, वो तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज होकर उनसे पूछती है कि आखिरकार ये सब कुछ चल क्या रहा है, लेकिन वो उसे बाद में सब कुछ बताने का बोलकर वहाँ से चला जाता है। जहाँ पर उसे चैन मिलता है जो कि शान के बारे में पूछ रहा होता है और वो सब कुछ ठीक है बोलकर वहाँ से जाता है। और वहीं दूसरी तरफ शान का ध्यान लियो रख रही होती है और शान सो जाता है और वो भी उसकी साइड में ही लेट कर सो जाती है कि तभी शान को अचानक से एक सपना आता है। वो देख रहा होता है कि सब सच्चाई जानने के बाद लीडर ने लियो को गोली मार दी है, जिससे कि डर के वो तो लियो का नाम लेते हुए ही उठने लगता है। लियो भी फिर उसे शांत कराती है और जहाँ पर दोनों के बीच में फाइनली पहली किस हो जाती है और दोनों ही फिर साथ में इंटीमेट होते हैं। वो लोग बहुत ज़्यादा खुश थे और नेक्स्ट मॉर्निंग शान लियो और चैन को बैठकर ब्रेकफास्ट करते हुए देखते हैं, जहाँ पर शान अपने हाथों से नहीं खा पाता तो लियो उसे खिलाने लगती है, जिसे देखकर चैन तो काफी शर्मा जाता है और वहाँ से उठकर ही चला जाता है। विंडो से देखकर लियो बोलती है कि बाहर पहाड़ कितने ज्यादा सुंदर लग रहे हैं ना, और ये सुनते ही शान उसे सीधे वहीं पर लेकर चला जाता है, जहाँ पर दोनों ही करीब बैठकर बात कर रहे होते हैं और तभी लियो भी शान को सॉरी बोलती है और उसे सच बताते हुए कहती है कि मैंने तुम्हारा साथ सिर्फ और सिर्फ इसीलिए चुना था क्योंकि मैं कुछ सच्चाई जानना चाहती थी। जिस पर शान कहता है कि कोई बात नहीं, बल्कि तुम्हारी आंटी की फोटो देखकर मैं तो सब कुछ पहले ही समझ गया था। मैं तो खुद इस गैंग में इन सबसे बदला लेने के लिए और इन सबको पढ़वाने के लिए ही ज्वाइन हुआ हूँ, ताकि सबको सजा दिलवा सकूं। लियो बोलती है कि पिछले कुछ सालों में बहुत कुछ हो चुका है, लेकिन अब मैं काफी खुश हूँ क्योंकि मुझे तुम्हारा साथ मिला है कि तभी शान उसे प्यार से होल्ड कर लेता है। साथ में ही दोनों काफी क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, जिसके बाद वहां से निकलने के बाद रास्ते में ही जाते हुए बाईमो की गाड़ी उन्हें दिख जाती है। शान फिर वहीं पर लियो को छोड़कर बाईमो के पास आता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि लियो को कोई भी प्रॉब्लम हो। जैसे ही फिर बाईमो गाड़ी से उतर कर नीचे आती है, शान को साइड में चलने के लिए बोलती है। सब कुछ देखकर लियो को तो बहुत ज्यादा बुरा लग रहा होता है, लेकिन वो इन सब में कुछ कर भी कह सकती थी। बाईमो शान से कहती है कि ताई ने सब कुछ अपने कंट्रोल में ले लिया है और अगर तुम मेरी हेल्प करते हो तो हम सब कुछ वापस भी ले सकते हैं। जिसके बाद शान बोलता है कि आखिर मैं तुम्हारा साथ क्यों दूं, जबकि तुम तो एक धोखेबाज हो और बस मुझे यूज करना चाहती हो। बाईमो कहती है कि अगर तुमने मेरा साथ नहीं दिया तो ताई तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। और बाहर आते हुए बाईमो को रास्ते में लियो भी मिल जाती है। साथ ही उसे टॉन्ट मारते हुए कहती है कि तुम्हारे जैसी लड़की शान जैसी लड़की को डिजर्व नहीं करती है और ये बात तो लियो को बहुत ज्यादा बुरी लगती है। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हम देखते हैं कि लियो एक सपना देख रही होती है जहां वो शान और बाईमो को एक साथ में देखती है और इससे उसकी नींद टूट जाती है। शान भी वहां पर पहुंच जाता है, लेकिन लियो उसे सपने के बारे में कुछ भी नहीं बताती है और दोनों फिर रोमांटिक होने लगते हैं। जहाँ पर तभी बाईमो आ जाती है जो कि शान को अपने साथ चलने के लिए बोलती है और चन को लियो का ख्याल रखने के लिए भी बोलती है। जैसे ही दोनों वहाँ से निकलते हैं, रास्ते में बाईमो शान को सेड्यूस करने की कोशिश करती है, लेकिन इसका उस पर कोई भी असर नहीं होता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ताइबिन जो कि मेंबर्स की मीटिंग बुलाता है और कहता है कि मेरा भाई तो अब मर चुका है और अब मैं ही सब कुछ संभालने के लिए तैयार हूँ, जिसमें से कुछ मेंबर्स उसका साथ भी देते हैं। और वो तो काफी खुश हो जाता है कि तब तक बाईमो और शान वहाँ पर पहुंच जाते हैं और शान वहाँ पर पहुंचते ही बोलता है कि इतना बड़ा डिसीजन आखिर तुम मेरे बिना कैसे ले सकते हो। जहाँ पर ताई कहता है कि हाँ मैं ले सकता हूँ, और वैसे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, बल्कि मुझे तो शक है कि कहीं तुमने ही मेरे भाई को तो नहीं मरवाया है। जिस पर बाईमो कहती है कि मैं भी तुम्हारे ऊपर अपने हस्बैंड को मरवाने का शक कर रही हूँ, क्योंकि तुम बिजनेस के चक्कर में उसके पीछे पड़े थे तो शायद तुमने ही उसे मरवाया हो। और ये सुनते ही ताई तो काफी भड़क जाता है कि तभी बाईमो उसके पास जाकर बोलती है कि याद रखना तुम्हारे भाई को यहाँ तक मैंने ही पहुँचाया था। वेल तो फिर नेक्स्ट में हम देखते हैं जहाँ बाईमो शान के साथ में ड्रिंक कर रही होती है और बोलती है कि हमने ताई को आखिरकार नाकामयाब कर ही दिया, लेकिन शान भी कहता है कि हम भी तो पूरी तरह से नाकामयाब ही हुए हैं ना। लेकिन यहाँ पर वो बोलती है कि मेरे पास एक और अच्छा सा आइडिया है। वहीं दूसरी तरफ लियो पे जो कि अकेली बैठी हुई होती है, वहाँ पर उसे कोई पीछे से क्लोरोफॉर्म सूंघाकर उसे अपने साथ में ले जाता है और गाड़ी में जाते हुए वो देखती है कि वहाँ पर तो ताई था।
जो कि उसे बोल रहा होता है कि आखिरकार मुझे परेशान होकर तुम सुकून से कैसे जिंदगी जी सकती हो, जिसपे लियो तो उसे फिर से एक डील की बात करती है लेकिन उसे चुप करा देता है, जिस पर लियो कहती है कि तुम खुद ही मेरा फोन लेकर शान को कॉल कर लो। और जैसे ही शान फोन उठाता है तो बहुत घबरा जाता है और ताई बिन उसे बोलता है कि तुम्हारा कुछ बहुत ही जरूरी मेरे पास है और अगर चाहिए तो मेरे पास आकर ले लो। शान फिर भागते हुए वहां पर पहुंच जाता है जहां पर ताई के आदमी उसके ऊपर गन लगा देते हैं। ये तभी ताई उसे देखता है कि लियो भी उसके पास है और बोलता है कि तुम्हें बस कल की मीटिंग में मेरे सपोर्ट में बोलना है, बाई मुँह का साथ छोड़ दो और मैं तुम्हें तुम्हारी girlfriend वापस कर दूंगा। जिसका कोई जवाब दिए बिना ही शान वहां से चला जाता है कि तभी बाय मुँह शान के पास आती है और बोलती है कि मेरा साथ तुम ऐसे ही नहीं छोड़ सकते हो। जहाँ पर शान बोल रहा होता है कि वैसे हमें काफी ज्यादा टफ डिसीजन लेने होंगे और बाय मूवी उसे बोलकर चली जाती है कि तो ठीक है, मैं अब तुम्हें दोबारा डिस्टर्ब नहीं करूंगी। वहीं दूसरी तरफ लियो को ताए बिन अपने रूम में लेकर जाता है जहां पर उसे उसकी आंटी और बाई मो की एक साथ में फोटोज मिल जाती हैं और उसे देखकर वो तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाती है कि आखिरकार ये सब कुछ चल क्या रहा है। जहाँ पर ताई भी पहुंच जाता है और आके उसे कहता है कि आज तुमने मेरा साथ देकर बहुत अच्छा काम किया है और अब बस कल की मीटिंग में पता चलेगा कि फैसला क्या है। और इतना बोलकर वो उसे रूम में जाने के लिए बोलकर वहां से चला जाता है। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में मीटिंग होती है जहां पर बाय मुँह को सभी मिलकर बॉस बनाने के लिए रेडी होते हैं और शान से पूछने पर वो भी राजी हो जाता है कि तभी सबके फोन पर उनकी किडनैप की हुई फैमिली की वीडियो आती है और ताई बोलता है कि मुझे तो लगा ही था कि कुछ ऐसा ही होगा और इसलिए मैं तैयार था, जिससे डर कर सभी शेयर होल्डर्स फिर ताई बिन को लीडर बना देते हैं, जिससे कि बाय मु तो काफी ज्यादा भड़क जाती है। और वहीं दूसरी तरफ जीत के सेलिब्रेशन के लिए ताई बाहर में पार्टी करने के लिए जाता है और वहां से वापस आके उसे लियो मिलती है, जो कि उसे लीडर के बारे में पूछती है। वो बोलता है कि मैं ही लीडर हूँ। साथ ही बोल रही होती कि शान को तुम्हारी कोई भी परवाह नहीं है और इसलिए तुम्हारी मुझे अभी कोई जरूरत नहीं है। और उसका एक साथी मिंग उसे कहता है कि हमें अभी भी इसकी जरूरत पड़ सकती है, लेकिन वो तो साफ इनकार करते हुए मिंग के हवाले ही लियो को करके वहां से चला जाता है। जहाँ पर मिंग उससे जबरदस्ती करने वाला होता है कि तभी शान विंडो से हीरोइक एंट्री मार कर आता है, उसे गिराता है और बहुत जबरदस्त तरीके से उसे मारता है। लियो तो बहुत ज्यादा डर चुकी थी और उसे शांत कराता है, बोलता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा क्योंकि मैं आ गया हूँ और उसका हाथ पकड़कर वहां से ले जाने लगता है कि तभी पीछे से ताई अपने लोगों से उस पर हमला करवा देता है कि तभी पुलिस भी वहां पर पहुंच आती है और सब वहां से भाग जाते हैं। शान भी लियो को लेकर उसके घर छोड़ देता है। साथ ही उसे बता रहा होता है कि मैंने बाई मुँह का साथ दिया, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीजन था। और इतना बोलते हुए वहां से चला जाता है और जाकर बाई मुँह से मिलता है जो कि कुछ कागज जला रही होती है कि तभी वहां पर भी पुलिस आ जाती है और उन्हें इन्वेस्टिगेशन के लिए ले जाती है। जहां पर फिर वो ऑफिसर वो शान को बता रहा होता है कि ताई बिन और उसके सारे साथी भाग गए हैं, बस मिंग ही पकड़ा गया है, लेकिन हमारी क्राइम सर्च का कोई भी ना ताई बिन या फिर कुम बिन ने तो किया ही नहीं है। और ये सुनते ही शान भी समझ आता है कि उसे और भी समय तक ऐसे ही रहना होगा, यानी कि ऐसे ही अंडरकवर एजेंट बन के, क्योंकि सच का भी पता नहीं लगा था। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में ऑफिसर वू ने लियो को भी कुछ फॉर्मेलिटीज करने के लिए बुलाया हुआ होता है और वो बताता है कि तुम बस हमारे साथ ही कॉपरेट करती रहो, बाकी सब कुछ ठीक हो जाएगा। जिसके बाद लियो फिर अपने घर चली जाती हैं, जहाँ पर जाके वो काफी खुश होती हैं और वहीं उसे शान का दिया हुआ फ्रॉक टॉय भी मिलता है, जिसे देखकर वो सारी पुरानी बातें याद करके खुश हो रही होती है। और वहीं दूसरी तरफ शान तो बिल्कुल ही शांत बैठा हुआ होता है। बाई मूवी उसे आकर पूछती है कि आखिर क्या हुआ है तुम्हें, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोलता है कि तभी लियो वहाँ से ग्रॉसरीज लेकर जा रही होती है और दोनों ही उसे देख लेते हैं। बाबू बोलती है कि ये लड़की हमारे सीक्रेट नहीं जानती है ना, फिर तो इसी के लिए अच्छा है। जिस पे शान कहता है कि हाँ, उसके जैसी लड़की वैसे भी कुछ ज्यादा नहीं कर सकती है। वहीं दूसरी तरफ ये सब कुछ देखकर लियो बहुत ज्यादा उदास होकर जा रही होती है कि तभी उसकी सब्जियां अचानक से गिर जाती हैं और सामने शान उसे खड़ा दिखाई देता है, भाग के जाती है और सब कुछ भूलकर वो तो सीधा ही उसे गले से लगा लेती है। जिसके बाद ही दोनों घर पहुंच जाते हैं, जहां जाते ही वो दोनों फिर से रोमांटिक हो जाते हैं और इसी बीच में बाई की कॉल आ जाती है, जिसे शान इग्नोर कर देता है। दोनों फिर साथ में काफी अच्छे मोमेंट को शेयर करते हैं। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हम टोंग नाम के एक और गैंगस्टर को बाई मू को परेशान करते हुए देखते हैं, क्योंकि उसने लीडर के साथ में डील की थी जो कि अब तक पूरी नहीं हुई थी। लेकिन वहाँ पर तभी शान आ जाता है और उसे पूरी बात समझाने की कोशिश करता है। साथ ही बोलता है लीडर के साथ जो भी डील तुमने की थी उससे हमारा क्या लेना देना, लेकिन वो तो मानता ही नहीं है और साथ ही उन्हें डील के अकॉर्डिंग डबल ड्रग के लिए शान को दो दिन का टाइम देकर वहाँ से चला जाता है। और भाई इसके कारण बाईमू तो काफी टेंशन में आ जाती है और वहीं दूसरी तरफ लियो सोकर उठती है और उसे शान उसके पास नहीं मिलता। जैसे वो घर से बाहर निकलती है तो उसकी तबीयत भी काफी खराब हो चुकी थी कि तभी वहाँ पर उसे उसका एक्स बॉयफ्रेंड मिलता है जो कि उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है और इधर शान बाईमू से सारे के सारे राज पूछ लेता है और वो कुछ टाइम मांगती है। वेल तो थोड़ी देर बाद शान फिर लियो को कॉल करता है और कॉल सॉन्ग उठाता है जो कि उसका बॉयफ्रेंड था। साथ ही बोलता है कि उसकी तबीयत काफी खराब है। ये बात सुनते ही कि सॉन्ग लियो का एक्स बॉयफ्रेंड है, शान तो सीधा कॉल ही कट कर देता है कि तभी लियो भी उठ जाती है और सॉन्ग फिर उसे खुद को माफ करने के लिए कहता है। लेकिन जहाँ पर फिर लियो कह रही होती है कि शान की मेरी लाइफ में आने के बाद मैंने सबको माफ कर दिया है कि तभी सॉन्ग बताता है कि शान का भी कॉल आया था, लेकिन दोबारा जब मैंने उसे कॉल किया तो उसका फोन ऑफ आ रहा है। ये सुनते ही वो काफी उदास हो जाती है और वही शान भी सोच रहा होता है कि क्या अब वो दोनों साथ में हैं और उसके बारे में लियो ने तो उसे कुछ भी बताया नहीं है। जहाँ पर फिर उसके पास टोंग की कॉल आती है और वो डील की लोकेशन उसे देता है। शान और बाईमू वहाँ पहुँचते हैं कि तभी टोंग के एक आदमी का कॉल आता है और वो उन्हें लोकेशन चेंज करके एक रेस्टोरेंट में बुलाते हैं। शान ने भी पहले से ही पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया था।
यहाँ पर लियो भी उस पेन ड्राइव को ओपन करने की कोशिश कर रही होती है कि तभी फोटो पे लिखे हुए एक नंबर को वो डालती है और वो अचानक से खुल जाती है और वहाँ पे दोस्तों वो कुछ ऐसा देखती है जिसे देखकर लियो तो पूरी तरह से ही शॉक हो जाती है, यानी कि अब फाइनली खुलने वाला है सबसे बड़ा राज। वहीं दूसरी तरफ वो दोनों लोकेशन पर पहुंचते हैं कि तभी बाईमू के फोन में एक मैसेज आता है जिसे देखते ही वो शान से कहती है कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है और इसलिए तुम अकेली जाकर ये डील कर लो, मैं घर जाना चाहती हूँ। और इतना बोलकर वहाँ से निकल जाती है और उधर ही पुलिस वाले ये देख के सब कुछ ऑफिसर वो को बताते हैं और वो कहता है कि तुम उसके ऊपर नजर रखो क्योंकि टॉम के लोग बचने नहीं चाहिए। जहाँ पर गाइस हमें ये पता चलता है कि बाई मू के फोन पर लू के नाम से मैसेज आया था जिसमें लिखा था कि ऑफिसर के रूम में आओ, लेकिन लू तो मर चुकी है और इसीलिए बाई मू वहाँ पर जाती है और उधर शान जैसे ही अंदर जाके उन्हें ड्रग दे रहा होता है कि तभी बाहर से टोंग का एक आदमी आकर के बोलता है कि बाहर पुलिस आ चुकी है, जिससे कि टॉम काफी भड़क जाता है, शान से लड़ने लग जाता है, लेकिन पुलिस आकर सबको पकड़ लेती है और बाहर आकर शान अपना फोन देखता है जिसमें लियो का मैसेज पड़ा था और इसने कहा था कि मैं बाई मू को अकेले मिलने के लिए रूफ पर बुला चुकी हूँ। ये पढ़ते ही शान घबरा जाता है। बाई मू रूफ पर पहुंच जाती है जहाँ पर उसे लियो दिखाई देती है जो कि उसे पूछती है कि ये जानते हुए भी कि मेरी आंटी की दिमागी हालत ठीक नहीं थी, फिर तुमने उन्हें यहाँ पर लाकर सुसाइड करने पे मजबूर क्यों किया था। और वहीं उसे सबूत का वीडियो भी दिखाती है जिसे देखकर बाई मू तो काफी परेशान हो जाती है। लियो से पूछ रही होती है कि तभी बाई मू से चाकू मार देती है। शान भी वहां पर पहुंच जाता है और बाई मू के हाथ पे गोली मारकर वहां से लियो को फटाक से हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहां पर लियो कोमा में चली जाती है और शान उसके ही साइड में बैठकर काफी रो रहा होता है कि तभी लियो की अचानक से आंखें खुल जाती हैं और शान उसे देखकर काफी खुश हो जाता है। वो उसके लिए कुछ खाने के लिए बाहर आता है जहाँ पर उसे सॉन्ग मिल जाता है जो कि उसके लिए बुके लेकर आया था। और भाई अपनी गर्लफ्रेंड के एक्स बॉयफ्रेंड को देखकर शान तो काफी जेलस हो रहा होता है और वहीं बाहर शान तो लियो के बारे में सोच रहा होता है। फिर धीरे धीरे लियो की हालत ठीक होने लग जाती है और शान उसका बहुत ही अच्छे से ध्यान रख रहा होता है। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शान लियो को एक रूम में लेकर जाकर उसे प्रपोज करता है, जहां दोनों ही एक, एक दूसरे को किस करते हैं और शान उसे घास की बनाई हुई रिंग भी पहनाता है और वहीं डॉक्टर्स भी उनके ऊपर फूल फेंक रहे होते हैं और साथ ही उन्हें कंग्रेचुलेट कर रहे थे। दोनों फिर प्यार से हग करते हैं। सब कुछ होने के बाद लियो को वापस से सुलाकर जैसे ही शान बाहर आता है तो वहाँ पर उसे ताइबिन दिखता है जो कि शान के ही पीछे जाने लग जाता है। और वहीं दूसरी तरफ एक आदमी डॉक्टर बनकर लियो के रूम में घुसकर उसके ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन वहाँ पर लियो नहीं बल्कि पुलिस का एक आदमी था जो कि उसे पकड़ लेता है और फिर वो ऑफिसर बुक के पूछने पे बताता है कि यहाँ पर उसे ताइबिन नहीं भेजा था और वो शान के पीछे गया हुआ है, एक खाली बिल्डिंग में उसे ले गया है।
लियो ने भी उनकी सारी बातें सुन ली थी। अपने प्यार को बचाने के लिए फटाक से बिल्डिंग की तरफ टैक्सी लेकर निकल जाती है और उधर शान भी बिल्डिंग में पहुंच चुका था कि तभी ताइबिन उसके ऊपर वार करके उसे गिरा देता है और साथ ही उसकी गन भी छीन लेता है। तब तक लियो वहां पे पहुंच चुकी थी। शान को बांधकर ताइबिन उसे मार रहा होता है क्योंकि वो जान चुका था कि वो पुलिस ऑफिसर है। और वही दूसरी तरफ शान उसके मुंह पर थूक देता है, जिससे गुस्से में आकर ताइबिन तो गन निकाल लेता है और शान के भड़काने पर लोहे की रॉड से उसे मारने वाला होता है कि तभी लियो वहां पर आकर ताइबिन के पैरों में गिरकर उसे माफी मांगने लग जाती है और शान को छोड़ने के लिए कहती है। लेकिन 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 ताइबिन बोलता है कि मैं अब तुम दोनों को एक साथ ही मार दूंगा। फटाक से जाकर लियो शान को हग कर लेती है कि तभी ताइबिन उसके बाल पकड़कर खींच लेता है और इनके बीच ही शान अपने हाथ खोल लेता है और ताइबिन के सर पर गन लगा देता है, जहां पर तभी पुलिस पहुंच जाती है, सबको पकड़ लेती है कि तभी ताइबिन हंसते हुए बोल रहा होता है कि आखिरकार तुमने मुझे पकड़वा ही दिया। और इतना बोलकर वो एक रिमोट का बटन दबा देता है दोस्तों, जिससे कि काफी सारे ब्लास्ट होने लग जाते हैं, जिसमें लियो को लेकर ऑफिसर वू वहां से निकल जाता है, लेकिन शान उसमें बच नहीं पाता। सीन शिफ्ट होता है, दो महीने बाद दिखाया जाता है जहां पर लियो अपने आप को संभाल रही होती है और उसे एक रिंग भी मिल जाती है जो कि शान ने ही उसके लिए छोड़ी थी। धीरे धीरे वक्त बीतता जाता है, तीन साल निकल जाते हैं। लियो न्यूज़ देख रही होती है जहाँ पर शान और बहुत सारे ऑफिसर्स के मरने की खबर बताई जा रही थी, जिसके बाद वो छत पे जाती है, लेकिन तभी शान उसके सामने खड़ा होता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, वो जिंदा था। और फ्लैशबैक से हमें ये पता लगता है कि शान उस ब्लास्ट में जैसे तैसे करके बहुत मुश्किलों से बच गया था, जहाँ पर ऑफिसर वो उसे कहता है कि तुम्हें अभी लियो से नहीं मिलना चाहिए क्योंकि अभी तुम्हारा मिशन खत्म नहीं हुआ है, जिससे कि फिर लियो को तकलीफ ही होगी। और इसीलिए इन बीते तीन साल में हर टाइम शान छुप छुप कर लियो को देखता था, उसका ध्यान रखता था और फाइनली आज वो उससे इतने टाइम बाद मिल गया है, जहाँ पर भाई लियो तो खुशी से पागल ही हो जाती है और उसे जाकर हग कर लेती है। और इसी के साथ दोस्तों इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। सो, कहानी की शुरुआत हमारी फीमेल लीड शोई से होती है, जो कि बस सुसाइड करने के लिए बालकनी से कूदने वाली थी, लेकिन तभी ह्यूम उसे रोक लेता है। जैसे ही उसे होश आता है वो सोचती है कि आखिरकार मैं क्या करने वाली थी और नीचे खड़े सभी लोग उसे ऐसा करने से रोक क्यों रहे हैं। फैंग भी उसे हनी बोलते हुए नीचे आने के लिए बोलता है और उसके डैड कहते हैं कि तुम तीस साल की हो चुकी हो, उसके बाद भी ऐसी बच्चों वाली हरकतें करते हुए शर्म नहीं आती तुम्हें। शोई तो बहुत ज्यादा हैरान होकर सोचने लग जाती है कि लेकिन मैं तो अभी अपना ट्वेंटी फिफ्थ बर्थडे सेलिब्रेट करके आई हूँ, तो डैड मुझे आखिर तीस साल की क्यों कह रहे हैं? क्या सच में मैंने टाइम ट्रैवल करके पाँच साल आगे आ गई हूँ?
वेल तो फिर तभी उसे अपने पाँच साल की सारी मेमोरीज याद आने लग जाती हैं, जिससे गाइस पता चलता है कि फैंग से उसकी शादी हो चुकी है। और फिर हमें बीस मिनट पहले का सीन दिखाया जाता है जिसमें शोई को बैंक से कॉल आया था कि आपके हस्बैंड ने बहुत सारे पैसे विड्रॉ किए हैं। जैसे ही वो फैंग से कॉल करके पूछती है तो वो बिजी होने का बहाना ही बना देता है। शोई जब उसे बात करने के लिए जाती है तो अचानक से उसकी नज़र उसकी गाड़ी पर पड़ती है और डिक्की में उसे एक लड़की के कपड़े मिल जाते हैं, जिसके परफ्यूम से वो समझ आती है कि आखिरकार ये किसके हो सकते हैं। और वो देखने के लिए जैसे ही अंदर जाती है तो उसका हस्बैंड उस स्टेप सिस्टर को किस कर रहा होता है। उसे देखते हुए वो काफी ज्यादा शॉक हो जाती है, उसे बहुत जोर का झटका लगता है, उसके पैरों से तो जमीन ही खिसक चुकी थी। साथ ही उसका हस्बैंड स्टेप सिस्टर को काट देते हुए कह रहा होता है कि जितनी चाहो तुम उतनी शॉपिंग कर सकती हो, और वो तो बहुत खुश हो रही होती है। साथ ही बोलता है कि मैं शोई को डाइवोर्स देकर जल्दी तुमसे शादी कर लूंगा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। शोई के स्टेप मॉम भी वहां पर पहुंच जाती है। फैंग के जाते ही वो अपनी बेटी याओ से कहती है कि शोई और फैंग की शादी को पाँच साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनका कोई बच्चा नहीं हुआ है और ऐसा ही रहा तो वो जल्दी उसे छोड़ देगा और सारी कंपनी तुम्हारे नाम हो जाएगी। फिर सब कुछ सच जाने के बाद, अपने कानों से सुनने के बाद तो वो काफी शौक हो जाती है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिरकार यहाँ पर चल क्या रहा है। गुस्से में आकर वो तो उसे मारने की सोच रही होती है कि तभी उसे ये रियलाइज होता है कि पाँच साल उसने अपने हस्बैंड को कितना ज्यादा प्यार किया है, वो उसे कैसे मार सकती है। और इसलिए चाकू वहीं फेंक कर जा रही होती है, जहाँ यूमो भी सब कुछ देख रहा था और फिर वो उसे रोकने के लिए उसके पीछे जाता है। शो यहाँ पर सुसाइड करने के लिए बालकनी में चढ़ जाती है क्योंकि उसे बहुत हर्ट हुआ था कि उसके स्टेप सिस्टर और उसके हस्बैंड दोनों ने ही उसे चीट किया है साथ में मिलकर। सीन शिफ्ट होता है, प्रेजेंट में दिखाया जाता है। जैसे ही शोई को ये रियलाइज होता है ना कि वो टाइम ट्रेवल करके आई है, वो तो यहाँ पे बहाना बनाने लग जाती है, मैं तो बस हवा खाने के लिए आई थी। जहाँ उसकी बात सुनकर सब लोग रिलैक्स होकर वहाँ से जाने लगते हैं कि तभी याओ उससे पूछती है कि अगर तुमने हमारी बातें सुन ली हैं, तुम्हें सच पता चल गया है तो फिर तो अच्छी बात है। लेकिन शोई भी यहाँ पर पीछे नहीं रहती और उसे बोलती है कि मैं डैड की रियल बेटी हूँ और तुम इनकी नाजायज औलाद हो और इसलिए अपनी हद में रहना सीख लो। याओ भी अब समझ चुकी थी कि शोई अब चुप रहने वालों में से नहीं है। जैसे ही शोई वहाँ से जाती है तो ह्यूमो उसे देखकर उसके पीछे उसे देखने के लिए जाता है। शोई बहुत ज्यादा अपसेट होकर वाइन की बोतल खोल रही होती जो कि उससे नहीं खुलती है, इसलिए ह्यूमो उसकी हेल्प करता है और उसे ये सब करने का रीजन पूछता है। लेकिन शोई उसे ढंग से कोई जवाब नहीं देती और इसलिए दोनों में थोड़ी बहस हो जाती है। शोई उसे पूछती है कि क्या तुम्हारी कोई girlfriend है? वैसे तुम्हारी बातों से तो यही लगता है ये नहीं होगी क्योंकि तुम्हें लड़कियों से बात जो नहीं करनी आती। शोई को फिर अचानक ही पाँच साल पहले की बात याद आ जाती है जब फैंग को उसने चीट करते हुए पकड़ा था, लेकिन, लेकिन फैंग ने फिर उससे मिसअंडरस्टैंडिंग बोलकर बात को टाल दिया था। शोई के पास फिर फैंग का मैसेज आता है कि मैं आज घर नहीं आ पाऊंगा, मुझे एक मीटिंग में जाना है। वो भी समझ आती है कि ये झूठ बोल रहा है, ये पक्का याओ से मिलने के लिए ही जाएगा और सच में दोस्तों ऐसा ही होता है, वो याओ के साथ में टाइम स्पेंड कर रहा था। जैसे ही शोई फिर घर पहुंचती है तो फैंग की सिस्टर वहाँ पर होती है जो कि उसे बताती है कि मॉम ने उसे प्रेगनेंसी से रिलेटेड कुछ मेडिसिन दी हैं, जिसे इग्नोर करते हुए वो सीधा रूम में चली जाती है क्योंकि अब उसे इन सब चीजों से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ये देखते ही फैंग की सिस्टर जी भी काफी शॉक हो जाती है कि वो इतनी चेंज कैसे हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ याओ भी फैंग को फोर्स कर रही होती है कि वो जल्दी से शोई को डाइवोर्स दे दे और उससे शादी कर ले। जैसे ही फिर नेक्स्ट मॉर्निंग शोई की आंख खुलती है, वो देखती है कि जी उसका सारा इंपॉर्टेंट सामान लेकर चुपचाप दबे हुआ वहाँ से जा रही होती है और वो ऐसा हमेशा ही करती थी जिसे शोई ज्यादातर इग्नोर मारती थी, लेकिन इस बार वो उसे नहीं छोड़ने वाली थी। फैंग भी वहाँ पर पहुंच जाता है और कहता है कि मैं तुम्हें नया सामान लाकर दे दूंगा और शोई को काफी गुस्सा आता है, वहाँ से गुस्सा होकर चली जाती है। फैंग भी उसके बिहेवियर से काफी शॉक हो जाता है। नेक्स्ट सीन में शोई किसी को कॉल करके कह रही होती है कि उससे डॉक्यूमेंट मिल गए हैं, जहाँ गाइस ये पता चलता है कि फैंग ने उसकी सारी प्रॉपर्टी अपने नाम पर कर ली है। साथ ही याओ को भी एक परफ्यूम पार्सल रिसीव होता है और वो सोचती है कि फैंग ने उसे भेजा है इसलिए उसे थैंक्स बोलती है, लेकिन वो कहता है कि मैंने ये पार्सल नहीं भेजा। और जैसे ही वो उसे खोलती है परफ्यूम की स्मेल बहुत ज्यादा बुरी थी। वो समझ जाती है कि ये किसका काम हो सकता है और फटाक से शोई के पास पहुंचती है और वहां जाकर उसे लड़ने लग जाती है। शोई भी उसे कहती है कि अगर तुम्हें लगता है कि फैंग तुमसे प्यार करता है तो ये तुम्हारी गलतफहमी है, क्योंकि अगर वो मुझे छोड़ सकता है तो तुम्हें भी छोड़ सकता है। धोखा देने में तो वो वैसे भी माहिर है। वहीं दूसरी तरफ हुमा भी शोई के बारे में ही सोच रहा होता है जब वो उसे पाँच साल पहले मिली थी, जहाँ पर दोस्तों हमें ये पता चलता है कि वो डॉक्यूमेंट शोई को ह्यूमो ने ही भेजे थे, जिसमें लिखा था कि फैंग ने उसकी सारी प्रॉपर्टी अपने नाम पर करवा ली है। लेकिन दुख की बात तो ये थी कि शोई को इन पाँच सालों की कोई भी मेमोरी नहीं याद थी। हुमा भी उसे पाँच साल पहले ही मिला था, जो कि उसका बहुत ही अच्छा दोस्त बन गया था और ये बात उसे याद नहीं थी। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में फैंग फिर से झूठ बोल देता है कि वो बिजनेस मीटिंग के लिए जा रहा है, लेकिन याओ के पास पहुंच जाता है, जिसका पीछा करते हुए शोई भी उन दोनों की पिक्चर्स बना लेती है, जिससे कि उसे डाइवोर्स लेने में हेल्प मिल सके। याओ और फैंग दोनों ही साथ में टाइम स्पेंड कर रहे थे, लेकिन याओ के बिहेवियर से तो ऐसा ही लगता है कि उसे फैंग से कोई मतलब नहीं है, वो तो सिर्फ प्रॉपर्टी की भूखी है। वेल तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग फैंग शोई के पास जाकर उसे बहुत सारे गिफ्ट्स और फ्लावर्स लाकर देता है, जिससे कि उसे ये लगे कि उसे वो बहुत प्यार करता है। साथ ही बोलता है कि आज मैं भी मॉम के दी हुई वो मेडिसिन पीऊंगा, क्योंकि तुम मेरे लिए इतना कुछ करती हो, मैं तो इतना कर ही सकता हूँ। लेकिन हमारी हीरोइन भी यहाँ बहुत शातिर होती है, वो सारी की सारी मेडिसिन फैंग को ही पिला देती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं स्टेप मॉम ने बहुत ही चालाकी से शोई के डैड से थ्री परसेंट शेयर लेके याओ के नाम पे करवा दिए थे और बहुत ही चालाकी से उन्होंने ये सब कुछ किया था। जैसे ही नेक्स्ट मॉर्निंग फैंग को कॉल आती है कि कंपनी के कुछ प्रोडक्ट से काफी लोगों को स्किन एलर्जी हो गई है, वो फटाक से ऑफिस पहुंचता है क्योंकि लोगों ने उसके खिलाफ केस भी फाइल कर दिया था।
जहाँ पर फिर फैंग अपने कंपनी के एम्प्लॉयज को डांटने लग जाता है। मैनेजर फिर उसे एडवाइस देते हुए कहती है कि जिन भी लोगों को हमारे प्रोडक्ट से एलर्जी हुई है, हम उनसे माफ़ी मांग सकते हैं और साथ ही उन्हें कंपनसेशन भी दे सकते हैं। जहाँ पर शोई आकर बोलती है कि ऐसा करना ठीक नहीं होगा, इससे तो सच में वो लोग हमारे प्रोडक्ट्स को खराब समझेंगे, जिससे कि प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ सकती है और इसलिए अच्छा तो यही होगा कि हम इस प्रॉब्लम को इन्वेस्टिगेट करके सॉल्व करें। फैंग फिर शोई को थैंक्स बोलता है कि तुम हमेशा ही मेरे हार्ड टाइम में मेरे साथ रहती हो। शोई भी वहाँ पर बोल रही होती है कि अगर मैं अपने हस्बैंड के काम नहीं आऊंगी तो फिर आखिर किसके काम आऊंगी, और साथ ही मैंने तुम्हारी मीटिंग मिस्टर चू के साथ में अरेंज कर दी है। फैंग भी बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उसे किस कर देता है, जिसके सारे पिक्चर शोई की फ्रेंड जोई ने बनाकर याओ को सेंड कर दिए थे और ये देखते ही वो तो गुस्से में पागल ही होने लग जाती है। और वही फैंग को कॉल आता है कि मीटिंग कैंसिल हो गई है और मीटिंग कैंसिल होने की वजह से उसे भी बहुत गुस्सा आता है। वो बार में चला जाता है जहाँ पर एक लड़की उसके साथ में फ्लर्ट करने लगती है और दोनों ही साथ में टाइम स्पेंड कर लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ याओ भी शोई से कह रही होती है कि आखिरकार तुम फैंग को छोड़ने का क्या लोगी। शोई भी वहाँ पर हंसने लग जाती है और बोलती है कि मुझे सत्तर मिलियन दे दो और मैं उसे छोड़ दूंगी। याओ भी मान जाती है और साथ ही अपनी सेक्रेटरी को कॉल करके अपने तीन परसेंट शेयर बेचने के लिए बोलती है। वहीं दूसरी तरफ हमें एक लड़की दिखाई जाती है जो कि ह्यूमो की सिस्टर इन लॉ थी दोस्तों, और वो उसकी तीन परसेंट शेयर को खरीद लेती है। नेक्स्ट सीन में जोई भी शोई को मेडिकल रिपोर्ट दिखाते हुए बताती है कि उसकी स्टेप मॉम उसके फादर को चीट कर रही हैं, जिसके बाद ही शोई भी यान को अपने घर के सारे पेपर्स देते हुए उसे कंपनी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कहती है, जहां फैंग उसे थैंक्स बोलता है क्योंकि वो अभी भी उसके साथ थी। लेकिन फिर से याओ उन दोनों को इतना ज्यादा क्लोज देखते हुए फिर से बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है, परेशान हो जाती है। फैंग को वो मैसेज भी करती है, लेकिन वो तो उस टाइम पर शोई के साथ में था और उसकी कॉल भी रिसीव नहीं करता। जिसके बाद फैंग शोई को वहां से ये बोलकर जाने लग जाता है कि आज मैं लेट हो जाऊंगा, मुझे बहुत सारा काम है। लेकिन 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 जैसे ही शोई बोलती है कि आज मैंने रॉयल कंपनी के ओनर को डिनर पे बुलाया है और इससे तुम्हें काफी बिजनेस में हेल्प मिल सकती है और इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी फैंग नहीं छोड़ सकता था, इसलिए बोलता है कि ठीक है मैं जल्दी आ जाऊंगा। वहीं याओ भी उससे मिलने के लिए ऑफिस में पहुंची हुई होती है, जहां पर जोई उसे बताती है कि वो अपनी वाइफ के साथ में टाइम स्पेंड करने के लिए जल्दी घर चले गए हैं। अब भाई ये सुन के तो वो और भी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। वही दोस्तों हम देखते हैं कि डिनर मीटिंग में मिसेस चू के साथ में ह्यूमो भी आया हुआ होता है और फिर वो बोलता है कि मेरी सिस्टर मुझे कुछ लोगों से मिलवाना चाहती थी और लेकिन मैं नहीं जानता था कि वो शोई होगी। साथ ही मुझे आप लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगा है। और वहीं दूसरी तरफ जोई भी याओ को बताती है कि शोई कभी माँ नहीं बन सकती है, लेकिन फैंग उसे बच्चा चाहता है और ये सुनते ही याओ को तो एक और अपॉर्चुनिटी दिखाई देने लग जाती है। और वहीं दूसरी तरफ फैंग शोई से बहाना बनाकर वहाँ से चला जाता है कि मुझे कुछ काम है और फिर जाकर सीधा याओ से मिलता है, जहाँ पर याओ भी उसे काफी इमोशनल ब्लैकमेल करने लग जाती है, जिस पर फैंग उसे हक करके अपने प्यार का यकीन दिला रहा होता है। शोई भी यहाँ पर बैठकर अपने पास्ट की बातों को सोच रही होती है कि तभी फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि जहाँ पर फैंग का एक फ्रेंड उसे यकीन दिला रहा होता है कि जैसा आप सोच रही हैं फैंग बिल्कुल भी वैसा लड़का नहीं है, वो तो तुमसे बहुत प्यार करता है, तुम दोनों के बीच बस एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। शोई भी फिर उसकी बातें मान जाती है और फैंग भी उसे शादी के लिए प्रपोज कर देता है और कहता है कि मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा, और इसके बाद उनकी शादी हो जाती है। लेकिन शादी के बाद भी वो हमेशा किसी न किसी बात पे उसे टॉर्चर करता रहता था और तो और बहुत बार दूसरी लड़कियों के साथ में भी पकड़ा गया था। चिकनी चुपड़ी बातें करके वो हमेशा शोई को मना लिया करता था और जैसे ही शोई उसे डाइवोर्स देने की बात करती थी तो वो गुस्सा होकर वहां से चला जाता था और अपनी सिस्टर से उसे मनाने के लिए बोलता था। वेल तो फिर कुछ टाइम गुजर जाता है और उसे पता लगता है कि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो माँ बन सकती है। और ये बात बताने के लिए वो फैंग के पास गई हुई होती है, लेकिन जब वो उन दोनों को साथ में देखती है तो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाती है। वेल तो ये सारी पास्ट की बातें सोचकर शोई काफी अपसेट हो रही होती है और साथ ही गॉड से कह रही होती है कि मैं समझ चुकी हूँ कि आपने मुझे दूसरा मौका क्यों दिया है। टाइम ट्रेवल करके मैं इस लाइफ में इसीलिए आई हूँ ताकि मैं सब कुछ ठीक कर सकूँ। वेल तो फिर नेक्स्ट दिन में हम देखते हैं कि फैंग पूरी रात घर नहीं आया हुआ होता है और शोई फिर उसे कॉल करके पूछती है, लेकिन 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 वो यहाँ पर फिर से झूठ बोलने लग जाता है कि मैं अभी काम से बाहर हूँ। और वहीं दूसरी तरफ ही आपको एक पार्सल आया हुआ होता है जो कि मिस्टर जू के नाम का होता है, जिसे देखते ही वो काफी शॉक हो जाती है और उसे वापस भेज देती है। और दोस्तों जू कोई और नहीं बल्कि याओ का एक्स बॉयफ्रेंड है, जिसे मैसेज में आता है कि उसका पार्सल वापस आ गया है। नेक्स्ट सीन में हम शोई और ह्यूमो को साथ में देखते हैं जो कि कोई डील कर रहे थे और वो डील क्या थी ये भी हमें आगे ही पता चलेगा। सीन शिफ्ट होता है, दो दिन बाद दिखाया जाता है फैंग और याओ आउटिंग से वापस आ चुके थे कि तभी याओ को उसके एक्स बॉयफ्रेंड जू का मैसेज आता है कि वो उससे मिलना चाहता है। जैसे ही याओ फिर घर आती है तो जू उसके घर में ही बैठा हुआ होता है और वो उसे पूछती है कि आखिरकार तुम यहाँ अंदर कैसे आ गए। जू उससे बोलता है फिर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारा पासवर्ड भूल जाऊंगा। साथ ही बोलता है कि मैं यहाँ पर अब्रॉड से सिर्फ तुम्हारे लिए ही वापस आया हूँ। लेकिन या उससे ये बोलकर वहाँ से जाने के लिए कहती है कि मैं तुमसे कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहती। लेकिन वहाँ पर जू जैसे तैसे करके उसे अपनी बातों में मना लेता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। जैसे ही फिर फैंग वहाँ पर पहुँचता है जिसका हेडफोन वहीं पर छूट गया था, तो उसे देखते ही जू फटाक से वहीं पर छुप जाता है कि तभी फैंग को रॉयल कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए कॉल आ जाती है और वो सोचता है कि फाइनली हमारी कंपनी भी अब पब्लिक हो जाएगी, जिससे कि वो तो काफी खुश होकर सीधा याओ को ही हग कर लेता है। जू ने भी उन्हें देख लिया था कि वो कितने ज्यादा खुश हैं। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में फैंग फिर से बहुत सारे गिफ्ट्स लेकर शोई के पास में पहुंच जाता है और उसे कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताता है, जो बात तो वो पहले से ही जानती थी। वहीं दूसरी तरफ याओ जू के बारे में सोच रही होती है। वहीं फ्लैशबैक से गाइस हमें ये पता चलता है कि पाँच साल पहले जू और याओ दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और जो बात उसकी मॉम को बिल्कुल पसंद नहीं थी। मॉम को चाहिए था एक अमीर बकरा, लेकिन जू अमीर नहीं था और इसीलिए उन्होंने याओ को जू से दूर रहने के लिए कहा था, क्योंकि उसके पास कोई जॉब भी नहीं थी। फिर वो उसे लेकर अंदर आ जाती है। बेचारा जू बाहर ही बारिश में भीग रहा होता है, जिससे कि वो बहुत ज्यादा दुखी होकर ये बोलकर अब्रॉड जाने लग जाता है कि मैं अब जब भी वापस आऊंगा तो पूरी तरह से तुम्हारे काबिल बनकर आऊंगा। याओ उसे रोकने की कोशिश करती है लेकिन वो नहीं रुकता, चला जाता है। लेकिन अब जब जू वापस आ गया है, लेकिन वो फैंग के साथ में अपनी लाइफ बिताना चाहती है। यही सब कुछ याओ सोच रही होती है और तो और वो उसके बच्चे की माँ भी बन चुकी है। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में हम याओ को शोई के पास देखते हैं, जो कि उसे ताना देते हुए बोल रही होती है कि मैं फैंग के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। जहाँ पर शोई उससे कहती है कि ये बात तो तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड को बतानी चाहिए, जिससे कि वो तुमसे शादी कर ले। वैसे अभी भी मैं फैंग की लीगल वाइफ हूँ, हमारा डाइवोर्स नहीं हुआ है। याओ भी उससे बोल रही होती कि फिक्र मत करो, मैं जल्दी तुम्हें सत्तर मिलियन दे दूंगी और फिर तुम उसको डाइवोर्स भी दे देना। ये बोलते ही वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद फैंग को वो अपनी प्रेग्नेंट होने वाली बात बताती है और एक्टिंग करते हुए कहती है कि मैं बहुत ही गलत टाइम पे प्रेग्नेंट हुई हूँ ना, और इससे तो सबकी लाइफ भी खराब हो जाएगी, इससे अच्छा तो मैं यहाँ से चली ही जाती हूँ। लेकिन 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 फैंग उसे रोक लेता है और यकीन दिलाता है कि वो जल्दी उससे शादी कर लेगा। नेक्स्ट सीन में फैंग रॉयल कंपनी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेता है, जिनकी कुछ शर्तें भी थी और उस शर्त में ये भी था कि पाँच साल के लिए वो अपनी वाइफ से डाइवोर्स नहीं ले सकता है और साथ ही अगर कंपनी को उसकी वजह से कोई भी नुकसान होता है ना तो उसे सारा का सारा कंपनसेशन भी भरना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ ये पता लगता है कि ये सारा काम किसी और का नहीं बल्कि शोई का ही था। याओ भी उधर काफी खुश होती है कि वो फैंग के बच्चे की माँ बनने वाली है और वो जल्द ही शोई को डाइवोर्स दे देगा। और वही हम दूसरी तरफ मिसेस चू को देखते हैं जो कि कोई पर्सनल बात कर रही होती है और वो किसी और से नहीं बल्कि जू से ही बात कर रही थी। जिसके बाद फाइनली फैंग की कंपनी पब्लिक हो जाती है, जिसमें मिसेस चू और याओ भी आई हुई होती है। और फिर फैंग स्पीच में अपनी वाइफ की काफी तारीफ कर रहा होता है, लेकिन जब याओ को देखता है तो वो शांत हो जाता है। जैसे ही फिर शो याओ से मिलती है तो उसे पूछ रही होती है कि कहीं तुम्हें बुरा तो नहीं लगा कि मेरे हस्बैंड ने मेरी इतनी तारीफ की। जहाँ पर याओ भी उसे कहती है कि मैंने सारे पैसे तुम्हारे बैंक में ट्रांसफर करवा दिए हैं, अब वक्त है तुम्हारा, तुम अपना प्रॉमिस पूरा करो। शो भी उसे फिर से वार्निंग देती है कि अभी भी टाइम है और तुम अपना अच्छा बुरा अच्छे से सोच लो, लेकिन याओ उसकी कहाँ ही सुनने वाली थी। वहीं दूसरी तरफ हम ह्यूमो को देखते हैं जो कि जू से कह रहा होता है कि मैं जानता हूँ कि तुम मिसेस चू से मिले हुए हो और मैं उसके सारे इरादे भी जानता हूँ, भले ही वो तुम्हें काफी ज्यादा प्रॉफिट दे रही हो और तुम दोनों का क्या प्लान है ना वो भी मुझे पता है। जो भी हो लेकिन उसकी वजह से शोई को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, वरना मैं तुम दोनों को ही नहीं छोड़ूंगा।
बस तो फिर नेक्स्ट में हम देखते हैं कि फैंग और याओ की सारी पिक पब्लिक हो चुकी होती है और कंपनी को बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला था। तभी उसे कंपनसेशन के लिए कॉल भी आने लग जाती है, जहाँ पर स्टाफ मेंबर कह रहे होते हैं कि किसी बाहर वाले का नहीं बल्कि कंपनी वाले ही किसी पर्सन का काम है, शायद ही आपकी वाइफ ने किया हो। जहाँ पर जोई बोलती है कि वो अपनी कंपनी को लेकर ये सब तो बिल्कुल भी नहीं कर सकती क्योंकि वो अपनी कंपनी से बहुत प्यार करती है। जहाँ पर फैंग भी फिर याओ को कॉल करता है और वो मासूम बनते हुए कहती है कि मुझे तो बहुत ज्यादा डर लग रहा है, प्रेस वाले नीचे आए हुए हैं। जिस पर फैंग बोलता है कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं सब कुछ संभाल लूंगा। और फाइनली फिर पता चलता है कि ये सब कुछ किसी और ने नहीं बल्कि याओ ने ही करवाया था। जहाँ पर वो खुश होते हुए कह रही होती है कि फैंग हमारा रिलेशन पब्लिकली अनाउंस नहीं करने वाला था और इसीलिए मैंने ये सब कुछ किया। दोस्तों वहीं दूसरी तरफ शोई ने ह्यूमो के साथ में एक डील की थी कि वो सारे प्रूफ लाकर उसे देगा जिससे कि वो इनोसेंट प्रूफ हो सके और वो मान भी जाता है। और फिर नेक्स्ट सीन में शोई कंपनी जाती है फैंग से मिलने के लिए और वो उसे अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाता है, लेकिन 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 उससे पहले ही वो उसे डाइवोर्स पेपर देते हुए बोलती है कि शौक होने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि मुझे सब कुछ पता है कि पाँच साल से तुम मुझे याओ के साथ में मिलकर धोखा दे रहे हो, लेकिन उससे पहले ये तो पता लगा लो क्या वो सच में तुम्हारा ही बच्चा है या फिर किसी और का। ये सुनते ही वो तो उसे जोरदार थप्पड़ मारता है, जिसके जवाब में वो भी उसे एक जबरदस्त थप्पड़ जड़ देती है। साथ ही बोलती है कि तुम मेरा प्यार डिजर्व ही नहीं करते हो, जितना जल्दी हो सके ना डाइवोर्स पेपर पर साइन करके दे देना। वहीं दूसरी तरफ याओ को भी अपने डैड से शोई की पूरी लाइफ खराब करने और साथ ही कंपनी के तीन परसेंट शेयर कम पैसे में बेचने के लिए बहुत ज्यादा डांट पड़ रही होती है। जहाँ पर याओ बोलती है कि मैं फ्रैंक के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जिसे कि उसके मॉम डैड दोनों ही उसे फ्रैंक को छोड़ने के लिए और अबॉर्शन करने के लिए कहते हैं। लेकिन याओ बोलती है कि मॉम आपने ही तो मुझे जू को छोड़कर फ्रैंक से अफेयर करने के लिए बोला था ना, फिर आप मुझे अब ये सब कुछ क्यों करने के लिए कह रही हैं। और उनकी बात सुनते ही डैड को सब पता चल जाता है कि ये लोग उनके पीठ पीछे आकर क्या क्या करती हैं और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में आओ सीधा ही फैंग की सिस्टर के पास पहुंच जाती है और उसे बता देती है कि वो फैंग के बच्चे की माँ बनने वाली है। वहीं दूसरी तरफ जैसे ही फैंग बोर्ड मेंबर्स के साथ में मीटिंग के लिए जाता है तो ये देखकर शॉक हो जाता है कि बोर्ड मेंबर कोई और नहीं बल्कि शोई है। शोई भी उसे डॉक्यूमेंट दिखाते हुए सीईओ की पोस्ट से हटा देती है क्योंकि उसके पास सीईओ रहने के लिए कंपनी के शेयर काफी कम थे। जिसके बाद ही वो सीधा स्टेप मॉम के पास आती है, उनसे कहती है कि आपके साथ जो कुछ भी हो ना अच्छा ही हुआ, क्योंकि मुझे याद है कि कुछ टाइम पहले आपने भी मेरी मॉम के साथ ऐसा ही किया था और उनकी डेथ हो गई थी। जैसे बुरे कर्म आपने किए हैं ना उन सब का फल आपको जरूर मिलेगा। ये सब कुछ बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। शोई को जाते हुए याओ ने देख लिया था, सोचने लग जाती है कि कहीं इसने मेरी मॉम के साथ कुछ गलत तो नहीं कर दिया। लेकिन यहाँ पर तो शोई काफी खुश हो रही होती है और उससे रिपोर्ट दिखाते हुए बोलती है कि फैंग कभी भी बाप नहीं बन सकता है और कमी मुझ में नहीं बल्कि उसमें थी, जिसका साफ मतलब ये हुआ कि तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो फैंग का नहीं है।
साथ ही उसे thanks बोलती है कि आखिरकार तुमने वो पिक्स अपलोड करके मुझे डाइवोर्स लेने में हेल्प करवा ही दी। सब कुछ जानकर याओ तो काफी ज्यादा शॉक हो जाती है और घर आकर शोई ड्रिंक करते हुए सोच रही होती है कि मैंने अपना सारा रिवेंज तो ले लिया, लेकिन मेरे साथ मेरे अपनों ने ही बहुत गलत किया है। और फिर सैड होकर बेचारी वहीं पर सो जाती है कि वहाँ पर उसे अपने सपने में पाँच साल पुरानी शोई नजर आती है, जो कि उससे बोल रही होती है कि मेरी मेमोरी को तुम ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकती हो। और नेक्स्ट मॉर्निंग जैसे ही उसकी आँख खुलती है तो बेल बजती है, वो बाहर जाकर देखती है तो सामने ह्यूमो ही खड़ा हुआ होता है और वो उसे इस तरह देख कर कहता है कि मैडम दोपहर हो गई है, लेकिन भाई आप तो अभी तक सो रही हैं। ह्यूमो को बाहर रोककर वो फटाफट से अपना घर सेट करने लग जाती है, जो कि उसने काफी बिखेर कर रखा हुआ था। लेकिन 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 जैसे ही ह्यूमो फिर अंदर आता है सब कुछ समझ आता है। वो तो वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए गया हुआ था। साथ ही शोई उससे पूछ रही होती है कि आखिरकार तुम्हें मुझ पर इतना यकीन क्यों है। ह्यूमो के ये बोलते ही कि मैंने तो हमेशा से ही तुम पर यकीन किया है, शोई तो काफी शॉक हो जाती है। जिसके थोड़ी देर बाद ही दरवाजे पे काम वाली आई हुई होती है, जिसे किसी और ने नहीं बल्कि ह्यूमो ने ही साफ सफाई के लिए भेजा हुआ था। और शोई भी यहाँ पर समझ आती है कि उसने इनडायरेक्टली उसकी ही इंसल्ट कर दी है। दोनों के यहाँ पर मस्ती चल रही थी दोस्तों। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में शोई जोई के साथ में लंच करने के लिए गई हुई होती है और उसने एक डिश खा ली थी जिससे कि उसे काफी एलर्जी हो जाती है, लेकिन उसे ये बात मालूम नहीं थी। जैसे ही जोई उसे बोलती है कि आखिर ये बात तुम कैसे भूल सकती हो, वो तो वहीं बेहोश हो जाती है। और फिर हम उसे हॉस्पिटल में देखते हैं। जैसे ही उसकी आंखें खुलती हैं तो उसके सामने किसी हैंडसम लड़की को वो देखती है, जो कि दोस्तों कोई और नहीं बल्कि हमारा हीरो ह्यूमो था। जहाँ पर तभी डॉक्टर पहुँचाते हैं और उसे उसका बॉयफ्रेंड समझकर ही डिस्चार्ज पेपर पर साइन करने के लिए बोलते हैं। लेकिन शोई वहाँ पर फटाक से पेपर छीन कर बोलती है कि मैं अपने हेड का चेकअप कराना चाहती हूँ क्योंकि मुझे कुछ अजीब अजीब से इल्यूजन दिखाई देते हैं। और वह ये सुनते ही डॉक्टर भी काफी हैरान हो जाता है, बोलता है कि आपको कुछ भी नहीं हुआ है, बस आपको रेस्ट करने की जरूरत है। ह्यूमो भी सोच रहा होता है कि आखिर ये इतनी अजीब बातें क्यों कर रही है। शोई भी फिर जोई से मिलने के लिए बाहर आ जाती है और वहीं दूसरी तरफ फैंग याओ का चेकअप कराने के लिए आया हुआ होता है, जो कि शोई को देख लेता है और मेडिसिन के बहाने डॉक्टर से पूछता है कि आखिर शोई को क्या हुआ है, जिस पर डॉक्टर उसे बताते हैं कि उसे थोड़ी सी एलर्जी हुई थी। वेल तो वहीं दूसरी तरफ जू भी याओ से मिलने के लिए गया हुआ होता है और फैंग की रिपोर्ट दिखाते हुए कहता है फैंग तो कभी बाप नहीं बन सकता, इसका मतलब कि बच्चा मेरा है। जिस पर याओ भी उसे कहती है कि प्लीज तुम मेरी लाइफ से दूर चले जाओ और वापस कभी मत आना, ये बच्चा तुम्हारा नहीं बल्कि फैंग का है। जहाँ पर तभी फैंग भी पहुंच जाता है, लेकिन इससे पहले ही जू वहाँ से जा चुका था। जहाँ पर फिर याओ भी शोई की बातें सोचते हुए उसके पास आ जाती है और जब शोई उसका हाथ देखती है तो बताती है कि फैंग ने तुम्हें सेम मेरी वाली ही रिंग दी है ना, जिससे तो यही पता चलता है कि वो तुमसे कुछ खास प्यार नहीं करता और वो तुम्हारे साथ भी वैसा ही करेगा जैसा कि उसने मेरे साथ किया है। और भाई वहीं दूसरी तरफ फैंग भी बाहर में बैठा हुआ शोई को कॉल करने लग जाता है, लेकिन शोई उसे डांटते हुए कहती है कि मुझे बहाने से कॉल करना बंद करो। जहाँ पर फिर फाइनली याओ को भी रियलाइज हो ही जाता है कि जब वो अपनी वाइफ को चीट कर सकता है तो याओ को चीट करना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है और वो पूरी रात बाहर ही रहती है। फैंग भी उसका पूरी रात वेट करता है और फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जैसे ही उसे पता लगता है ना कि भाई याओ तो सुसाइड करने के लिए जा रही है, फैंग फटाक से उसे रोकने के लिए आता है, जहाँ याओ कहती है कि मैं बिल्कुल भी जीना नहीं चाहती क्योंकि तुम मुझे धोखा दे रहे हो। जहाँ पर फैंग उसे यकीन दिलाते हुए कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और उसका बच्चा भी उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जू भी वहीं पे था, सब कुछ दिख रहा था और सैड होकर वहाँ से बेचारा चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ शोई गोल्फ प्रैक्टिस कर रही होती है कि तभी ह्यूमो आके उसे गेम खेलना सिखाता है, जहाँ बातों ही बातों में वो उसे बच्ची बोल देता है, जहाँ पर शोई को थोड़ा गुस्सा आ जाता है और ह्यूमो भी उसे बोल रहा होता है कि मुझे भी गोल्फ खेलना तुमने ही सिखाया था तो फिर तुम कैसे भूल सकती हो। सीन शिफ्ट होता है, पाँच साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर फ्लैशबैक में हमें पता चलता है कि वो दोनों पहली बार मिले थे तो शोई की वाइन की बोतल गिरने वाली होती है और उसे कैच करके उसे वापस से स्माइल करके खोल के देकर चला जाता है। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में हम ह्यूमो को मिसेस चू के साथ में देखते हैं और वो कह रही होती है कि मैं शोई की कंपनी टेक ओवर करना चाहती हूँ, जिस लेकिन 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 यहाँ पर ह्यूमो शोई की कंपनी को बचाने के लिए अपनी कंपनी कुर्बान करने के लिए भी रेडी था, जिसके लिए मिस चू भी मान जाती हैं। और वहीं दूसरी तरफ शोई अपने डैड को देखने के लिए आई हुई होती है, जो कि अपनी वाइफ का सच जानने के बाद बहुत दुखी थे और उन्हें हार्ट अटैक आ गया था। डैड तो उसे सॉरी भी बोलते, उसे माफी मांगते हैं और अपने किए पे काफी शर्मिंदा भी थे। शोई अपने पास्ट के बारे में सोचती है और वो बहुत ज्यादा हर्ट थी अपने डैड से, इसलिए उन्हें बिना माफ किए ही वहाँ से चली जाती है। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में शोई ह्यूमो के साथ में बैठी हुई होती है और उसे बता रही होती है कि मुझे पता है कि मेरी अब तक की सारी हेल्प तुमने ही की है, मुझे सच का पता है। दोनों फिर साथ में बैठे हुए बातें कर रहे होते हैं जैसे वो पहले बैठकर बातें किया करते थे और ऐसे ही सुबह हो जाती है, जहाँ पर गाइस हमें पता चलता है कि कहीं ना कहीं शोई भी ह्यूमो को बहुत लाइक करती थी, लेकिन सोच रही थी कि वो उसे ये बात कैसे बताए। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में फैंग को कुछ पिक्स मिलती हैं जिसमें कि वो एक बार गर्ल के साथ में होता है और वो लड़की उसे ब्लैकमेल करने लग जाती है। वो काफी डर जाता है कि अगर ये बात याओ को पता लग गई वो तो उसे छोड़कर ही चली जाएगी, जिसके बाद ही वो फटाक से उस लड़की से बात करने के लिए बाहर में जाता है, लेकिन वो वहाँ पे उसे मिलती ही नहीं है। दोबारा से उसे ब्लैकमेल करते कह रही होती है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं ये पिक्चर्स याओ तक ना पहुँचाऊं, जिया ग्रुप के सारे के सारे शेयर्स खरीदने में मेरी हेल्प करो। जहाँ पे गाइस हमें ये पता चलता है कि ये जिया ग्रुप डैड की कंपनी थी और वो लड़की ये सारे काम मिस चू के कहने पर ही कर रही थी। वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में विवी मिस चू से कहती है कि अगर आप कंपनी लेना ही चाहती थी तो आपने मेरी हेल्प क्यों की। मिस चू भी उसे बताने लग जाती है क्योंकि मैंने किसी से प्रॉमिस किया था जो कि मैं तोड़ नहीं सकती थी, लेकिन फिर भी मैं अपने फायदे के बारे में तो सोचूंगी ही ना। साथ ही वो उसे अपना ख्याल रखने का बोलकर वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट वेल तो फिर नेक्स्ट सीन में शोई गोल्फ प्रैक्टिस कर रही होती है जहाँ पर ह्यूमो भी पहुंच जाता है। वो ह्यूमो को मिस चू के इरादे के बारे में बताती है, जिस पर ह्यूमो उसे टेंशन ना लेने के लिए कहता है कि तभी शोई को अपने पास्ट के कुछ इल्यूजन्स आने लग जाते हैं, जिसमें पुरानी शोई उसे कह रही होती है कि तुम्हें यहाँ से जाना होगा।
क्योंकि ये मेरी लाइफ है। और फिर वो बेहोश होकर गिरने वाली होती है कि तभी ह्यूमो उसे पकड़ लेता है और हम उसे हॉस्पिटल में देखते हैं दोस्तों। होश आने के बाद ह्यूमो से बोल रही होती है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं शायद इस दुनिया से जाने वाली हूँ, जिस पर ह्यूमो उसे बातें बंद करने के लिए बोलता है। शोई भी फिर फैंग को कॉल करके उसे मिलने के लिए बुलाती है और मिस चू से आखिरकार कैसे निपटना है इसका भी यहाँ पर हल उसे मिल ही जाता है। वहीं दूसरी तरफ फैंग भी जू से मिलकर कहता है कि मुझे पता है कि तुम याओ को ब्लैकमेल कर रहे हो और तो तुमने क्या सोचा, सब कुछ जाने के बाद मैं उसे छोड़ दूंगा और वैसे भी मुझे बच्चे और फैमिली दोनों की बहुत ही जरूरत है। जहाँ पर फिर जू भी उसे कहता है कि अच्छा तो इसका मतलब सब कुछ तुम्हें पहले से ही पता था और मैं तुम्हारी सीक्रेट सबको बता दूंगा। फैंग भी जानता था कि वो कुछ ऐसा ही करने वाला है और इससे याओ और इसके बच्चे को ही प्रॉब्लम होगी और, और इसीलिए वो उसे बहुत सारे पैसे ऑफर करते हुए याओ की लाइफ से दूर जाने के लिए कहता है। वेल तो नेक्स्ट सीन में हम शोई को देखते हैं जिसने ह्यूमो के लिए एक वीडियो रिकॉर्ड की हुई थी और इसमें वो कह रही होती है कि मुझे पता है कि तुमने शोई के लिए बहुत कुछ किया है, साथ ही तुम उसकी लाइफ के सीक्रेट हीरो हो और वो जल्द ही तुम्हारी लाइफ में वापस आने वाली है। मैंने इस बुके और इस लेटर को तुम्हारे लिए ही रेडी रखा हुआ है और वो जैसे ही आएगी ना तुम फौरन से ही उसे प्रपोज कर देना। और मुझे ये भी याद है कि जब तुम मुझसे पहली बार मिले थे उस टाइम पर तुमने मेरे हाथ से बॉटल गिरने से बचाया था। और वहीं दूसरी तरफ पाँच साल पहले का सारा सीन चेंज होने लग गया था। शोई जब फैंग को चीट करते हुए पकड़ी थी तो वो उसे मिसअंडरस्टैंडिंग का नाम देकर उसे मनाने की कोशिश कर रहा होता है, जिस पर शोई कहती है कि ठीक है तो फिर ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग मैं भी करके दिखाऊंगी। और वो ह्यूमो का हाथ पकड़ लेती है और उसे बॉयफ्रेंड बनने के लिए पूछती है। ह्यूमो भी उसे हाँ बोलकर वहां से लेकर चला जाता है और प्रिजन में ह्यूमो भागते हुए वहां पर पहुंचता है, लेकिन शोई तो उसे वहां नहीं मिलती, लेकिन उसका रखा हुआ बुके और लेटर उसे दिखता है। जैसे ही वो उसे पढ़ रहा होता है कि तभी शोई पहुंच जाती है और नेक्स्ट मॉर्निंग हम मीटिंग में देखते हैं दोस्तों, वहां पर फैंग बैठा हुआ था। जोई भी अनाउंस करके बता रही होती है कि कंपनी के सारे केस सॉल्व हो चुके हैं और अब उन्हें किसी भी तरह की कॉम्पनसेशन भरने की जरूरत नहीं है कि तभी शोई पहुंच जाती है और ये अनाउंस करती है कि अब से फैंग ही इस कंपनी का सीईओ रहेगा। वेल तो फिर हम नेक्स्ट सीन में शोई को मिस चू के पास देखते हैं और वो उनसे कह रही होती है कि क्या हुआ, आपके सारे काम पर पानी फिर गया क्या? क्या सोचा था आपने कि आप कंपनी के कुछ प्रोडक्ट्स को चेंज करके कंपनी को बदनाम कर दोगी? और मैंने आपके सारे कारनामे पुलिस को ऑलरेडी इन्फॉर्म कर दिए हैं। वेल तो नेक्स्ट सीन में फैंग शोई से अपनी गलती की माफी मांग रहा होता है, जिस पर शोई उसे कहती है कि मैंने तुम्हें सीईओ की पोस्ट पर इसलिए रखा हुआ है क्योंकि मुझे पता है कि तुम कंपनी के साथ काफी लॉयल हो और मैं तुमसे नफरत नहीं करती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें माफ भी नहीं कर सकती। जिसके बाद अपने घर पहुंच जाती है और अपने डैड को घर ले आती है। शोई ने अपने डैड को माफ कर दिया था सीन शिफ्ट होता है, पाँच साल पहले का सीन दिखाया जाता है दोस्तों, जब जब शोई से वो बॉटल गिरने वाली होती है तब ही उसे पकड़ लेता है, जहाँ शोई से बॉटल ऑफर करती है, दोनों हाथ मिलाते हैं और काफी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ इस ड्रामा का भी हैप्पी एंड हो जाता है, जो कि दोस्तों मुझे तो बहुत पसंद आया और अगर आपको भी पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा मेरी इतनी मेहनत के लिए। साथ ही नेक्स्ट आप कौन सा ड्रामा देखना चाहते हो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, अगर मुझसे हो सका तो मैं उसे भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी।